हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं आपका चैनल Share Bazar with Ayush और इस वीडियो में चर्चा करेंगे एक नए आईपीओ के डिटेल डिस्कशन के बारे में जिसका नाम है PKH ventures. तो दोस्तों PKH ventures IPO कल से यानी थर्टीएथ जून से ओपन होने वाला है और 4 जुलाई तक ये इशू ओपन रहेगा। अब कंपनी के बारे में चलिए बात करते हैं कि कंपनी करती क्या है। तो दोस्तों कंपनी 2000 में इनकॉर्पोरेट हुई थी, ये 2000 में कंपनी का इनकॉर्पोरेशन है। और PKH ventures का जो बिजनेस है वो काफ़ी डाइवर्सिफाइड है। ऐसा नहीं है कि कंपनी सिर्फ एक ही टाइप का बिजनेस करती है, नहीं, कंपनी के बहुत सारे बिजनेसेस है और कंपनी ये भी कहती है कि आने वाले समय के अंदर कंपनी अपने आप को और भी ज़्यादा डाइवर्सिफाई करेगी। अभी कंपनी करेंटली हम कह सकते हैं कहाँ कहाँ पे, उसमें कंस्ट्रक्शन एंड डेवलपमेंट आ जाता है, उसके बाद हॉस्पिटैलिटी आ जाता है। हॉस्पिटैलिटी का मतलब है होटल्स और मैनेजमेंट सर्विसेज आ जाता है। तो बेसिकली तीन काम दोस्तों ये कंपनी करती है, कंस्ट्रक्शन एंड डेवलपमेंट, हॉस्पिटैलिटी और मैनेजमेंट सर्विसेज। ये तीन काम आपको देखने को मिल जाते हैं। अब PKH ventures की अगर बात करें तो PKH ventures में सबसे पहले कंस्ट्रक्शन एंड डेवलपमेंट में समझते हैं। तो कंस्ट्रक्शन एंड डेवलपमेंट में कंपनी सिविल कंस्ट्रक्शन वर्क्स करती है, थर्ड पार्टी डेवलपर प्रोजेक्ट्स करती है, के लिए करती है। एंड जो सिविल कंस्ट्रक्टिव, जो कंस्ट्रक्शन बिजनेस है वो एग्जीक्यूट करती है इनकी सब्सिडरीज के थ्रू। अब बेसिकली इसका माजरा क्या है, because subsidiaries के थ्रू क्यों करती है? देखो कंपनी के जो भी प्रोजेक्ट्स आते हैं वो मोस्टली होते हैं गवर्नमेंट्स के। तो जो गवर्नमेंट, गवर्नमेंट का ये मानना रहता है कि आपको एक सेपरेट अपनी सब्सिडरी क्रिएट करनी पड़ेगी उस प्रोजेक्ट के लिए, तो कंपनी उसको सेपरेट सब्सिडरी के थ्रू करती है। और यही हमने हाल फिलहाल में देखा है कि कंपनी के द्वारा बहुत सारे ऐसे ऐसे प्रोजेक्ट्स हैं वो जो इनके सब्सिडरीज के द्वारा किए गए। मोर देन 9 सब्सिडरी शायद तक आपको कंपनी की मिल जाएगी। जो कंपनी है उसने डेवलपमेंट किया था दिल्ली पुलिस हेडक्वार्टर्स को अप्रैल 2021 में, जिसमें कंपनी ने कंस्ट्रक्शन किया था of twin tower 17 storey each, जिसमें कंपनी ने uh, सब कुछ किया था, जिसमें glass facade, steel bridge connecting the two towers, मतलब सब काम आपको करते हुए नजर आई थी। और बहुत सारे कंपनी के सिविल प्रोजेक्ट्स आपको देखने को मिल जाएंगे। हॉस्पिटैलिटी के अंदर कंपनी क्या करती है, हॉस्पिटैलिटी, हॉस्पिटैलिटी में कंपनी का दोस्तों काफ़ी सारे बिजनेस है, जिसमें owning, managing and operating hotels, यानी तीन काम करती है। या तो एक खुद बना, खुद के होटल्स है इनके पास, या तो दूसरों के होटल्स को खुद मैनेज करती है, या फिर होटल्स को ऑपरेट करती है। अब इसके अंदर बहुत सारी चीज़ें आ जाती है, इसमें कुछ रेस्टोरेंट्स आ जाते हैं, इसमें कुछ क्यू एस आर आ जाते हैं, spas and sale of food products. Company दोस्तों करंटली प्रोवाइड करती है miscellaneous mechanical, electrical and plumbing, यानी M E P work services such as annual maintenance of its projects and certain third party O and M product contract. ठीक है, तो ये तीन प्रकार के काम है। अब होटल्स के अंदर कंपनी के पास मुंबई में दो होटल है जो इन्होंने डेवलप किए हैं, जिसमें golden chariot hotel and spa Vasai and golden chariot the boutique hotel near Mumbai, ये इंटरनेशनल, मुंबई इंटरनेशनल एयरपोर्ट के पास है, जिसको मुंबई होटल्स के नाम से जाना जाता है। तो बेसिकली ये दो कंपनी ने काम किए हैं। तो ओवरऑल हम ये कह सकते हैं कि बहुत सारे प्रोजेक्ट्स हैं इनके पास। हाल फिलहाल में इन्होंने हाइड्रो पावर के ऊपर भी फोकस किया है और गवर्नमेंट ने इनको, और जो इनके गवर्नमेंट के प्रोजेक्ट्स थे, दो हाइड्रो पावर के प्रोजेक्ट्स भी इनको अवार्ड हुए थे, जिसमें hydro power project and the Nagpur project being executed through its separate subsidiaries. ठीक है, तो ओवरऑल बड़ी बात यही है कि कंपनी का जो बिजनेस है वो ऐसा नहीं कि आप एक बिजनेस समझ जाएंगे कि हाँ कंपनी का एक एक सिर्फ बिजनेस है। अब कंपनी का क्या है ना, बहुत सारे बिजनेस है और ये कंपनी अलग अलग टाइप के बिजनेस करती है, तो ये पता करना बहुत मुश्किल है कि बेसिकली कंपनी की जो ग्रोथ है वो किस बिजनेस से आ रही है, ए वाले से आ रही है या बी वाले से आ रही है या सी वाले से आ रही है या डी वाले से आ रही है। तो ये डेफिनेटली आप इसको फ्लॉ कहिए या फिर कह लीजिए कि अच्छा भी है। रीज़न सिंपल क्या है कि जैसे कोविड आया था तो कोविड में दोस्तों रियल एस्टेट का बिजनेस पूरा ठप था, लेकिन जो इनके पास दूसरे टाइप के बिजनेसेस थे उस बिजनेसेस में कंपनी पूरा काम कर रही थी, तो ये भी कंपनी कहती कि वहाँ पर भी ग्रोथ थी। तो ओवरऑल बड़ी बात क्या है कि प्लस माइनस यही है कंपनी को लेकर कि इनके जो बिजनेसेस हैं उसमें आपको ग्रोथ किस में देखने को मिले कभी, या फिर किस में डी ग्रोथ देखने को मिले, किस में पेन देखने को मिले, वो पता करना बहुत मुश्किल हो जाता है, लेकिन वो नंबर्स से हमको पता चल सकता है। अब ये इशू दोस्तों 30 जून से ओपन होगा, 4 जुलाई तक ओपन रहेगा। वन फोर्टी एट रुपीज़ का प्राइस बैंड कंपनी ने सेट किया है। 100 शेयर्स आपको मिलने वाले हैं एक लॉट के अंदर। कुल मिला के 379 करोड़ का इशू है, जिसमें से 270 करोड़ का फ्रेश इशू है और बाकी का ऑफर फॉर सेल है। बुक बिल टाइप का आईपीओ है जिसकी लिस्टिंग बीएसई और एनएसई दोनों पर होने वाली है। इसमें रिजर्वेशन कुछ इस प्रकार से कि 50% ऑफ द ऑफर क्यूआईबीज के लिए रखा गया है, 15% ऑफ द ऑफर एचएनआईज के लिए रखा गया है और 35% ऑफ द ऑफर रिटेलर्स के लिए रखा गया है। तो कुल मिला के इस प्रकार से दोस्तों यहाँ पर ऑफरिंग की गई है, राइट। अगर कंपनी की फाइनेंशियल्स के ऊपर चर्चा करते हैं, ठीक है, तो कंपनी की फाइनेंशियल्स की अगर बात करता हूं मैं, तो कंपनी ने मार्च 2020 में 169 करोड़ का रेवेन्यू पेश किया था, जिसमें कंपनी ने करीबन 14 करोड़ का पैट रिपोर्ट किया था। करीबन कंपनी के पास उस समय बोरोइंग 25 करोड़ के आसपास थी, ठीक है, 25 करोड़ की बोरोइंग थी। अगले साल दोस्तों कंपनी का जो रेवेन्यू है वो 169 से बढ़ के 264 करोड़ हो गया। एक मैसिव जंप देखने को मिली कंपनी के रेवेन्यूज में, और कंपनी का जो प्रॉफिट था वो 14 करोड़ से बढ़ के 30 करोड़ सत्तावन लाख का हो गया। यहाँ पर भी जो ग्रोथ थी वो अपने आप में काफ़ी शानदार देखने को मिली और कंपनी ने बढ़िया किया। लेकिन इस समय हुआ क्या, कंपनी की जो बोरोइंग थी वो 25.91 करोड़ से बढ़ के 96.69 करोड़ हो गई। अगले साल दोस्तों कंपनी की ग्रोथ नहीं देखने को मिली और बेसिकली डी ग्रोथ देखने को मिली। 264 करोड़ से घट के कंपनी का रेवेन्यू 245 करोड़ पर आ गया। इस दौर पे ज़रूर मुनाफा बढ़ा, कंपनी के मार्जिन में सुधार देखने को मिला, लेकिन कंपनी का रेवेन्यू डिक्लाइन हुआ और कंपनी ने करीब कुल मिला के 40 करोड़ बावन लाख का मुनाफा रिपोर्ट किया। और इस समय फिर कंपनी की जो बोरोइंग है वो आपको बढ़ती हुई नजर आई। 96.69 करोड़ से बढ़ के कंपनी की बोरोइंग दोस्तों 98.24 करोड़ हो जाती है। अब अगले साल तो कंपनी के अभी तक सारे नंबर्स निकल के नहीं आए, लेकिन दिसंबर 2022 तक के अगर नंबर्स की मैं बात करता हूँ तो कंपनी ने कुल मिला के अभी 9 महीनों में 155 करोड़ का रेवेन्यू दर्ज किया है। यानी अगर आप ऑन एन एवरेज लेके चलेंगे तो कंपनी 50 करोड़ हर क्वार्टर में रेवेन्यू रिपोर्ट कर रही है। इसका मतलब ये भी हो सकता है कि कंपनी का जो रेवेन्यू है वो फिर से कम देखने को मिले। लेकिन जब कंपनी के मैनेजमेंट को हमने सुना तो मैनेजमेंट कहता है कि बहुत सारे ऐसे, अ, इनके पास बिजनेसेस है जिनकी जो बिलिंग होती है वो आखिरी फाइनेंशियल ईयर में होती है, मतलब आखिरी क्वार्टर में होती है। तो आखिरी क्वार्टर में होती है, इसका मतलब ये हो सकता है कि आपको कंपनी का जो क्यू फोर का क्वार्टर है वो काफ़ी स्ट्रॉन्ग देखने को मिल सकता है, ऐसा कंपनी कहती है। अब पता नहीं होगा कि नहीं होगा, पर कंपनी ये कहती है कि 20% का सी ए जी आर हो सकता है कि हमको रिपोर्ट करे।
तो अब देखना यही होगा कि 245 करोड़ से बढ़ के कितना हो जाता है, क्या ये 270 280 करोड़ के आसपास आता है, वो देखना होगा, राइट। तो वेट हमको करना पड़ेगा। लेकिन हाँ, इसी तौर पे कंपनी का मुनाफा 28 करोड़ के आसपास आया। लेकिन जो सबसे बड़ी चिंता की बात है वो ये है कि कंपनी की बोरोइंग 98.24 करोड़ से बढ़ के 172.01 करोड़ हो चुकी है। जो भी दोस्तों एक आपको राइज देखने को मिलता है, इंक्रीज देखने को मिलता है। तो ये तो दोस्तों कंपनी की हमने बात करी। अब देखो दिक्कत क्या है ना ऐसे बिजनेसेस का जहाँ पे बहुत ज़्यादा डाइवर्सिफिकेशन होता है। एक क्लासिक एग्जांपल लेता हूँ आईटीसी। आईटीसी से कंपेयर मत करिएगा कंपनी को, लेकिन आईटीसी के फॉर एग्जांपल आपको पता है कि बहुत सारे बिजनेस है, राइट। उनका सिगरेट बिजनेस अलग है, उनका एफएमसीजी बिजनेस अलग है, उनका होटल बिजनेस अलग है, उनका ये आपको अलग अलग प्रोडक्ट्स का बिजनेस अलग देखने को मिल जाता है। तो बहुत सारे बिजनेस में, राइट। तो आईटीसी क्योंकि देखिए बहुत सारे बिजनेसेस में थी, इसीलिए कह सकते हैं कि वो ग्रोथ आपको देखने को नहीं मिली आईटीसी के स्टॉक में कभी भी। लेकिन अब जब कंपनी कहती है कि हम अपने बिजनेसेस को डीमर्ज कर रहे हैं, होटल बिजनेस को अलग कर रहे हैं, सिगरेट बिजनेस को अलग कर रहे हैं, फॉर एग्जांपल कहती है कंपनी, कहा भी हो, राइट, होटल के बारे में तो कहा भी है, तो बड़ी बात क्या है कि मार्केट उसको फिर रिस्पेक्ट करने लग गया। तो इस कंपनी के लिए भी बेहतर यही रहेगा कि क्या ये आने वाले समय में अपने बिजनेसेस को डीमर्ज करेगी, because growth के लिए डीमर्ज, मुझे लगता है डीमर्जर होना बहुत ज़रूरी होता है। अब वो एक क्वेश्चन हो सकता है, हो सकता है मैं गलत भी हूँ, लेकिन अब देखते हैं होता क्या है आने वाले समय में। अगर इसको पीयर से कंपेरिजन करते हैं तो कंपनी की एग्जैक्टली कोई भी पीयर कंपेरिजन है ही नहीं। तो ये बड़ी बात है कि कंपनी का कोई भी पीयर कंपैरिजन है ही नहीं, because कोई भी इतना डाइवर्सिफाइड नहीं दिखता है जिन जिन बिजनेस में ये भी ऑपरेट करते हैं। लेकिन अगर कंपनी की वैल्यूएशन की बात करता हूँ तो कंपनी का जो प्राइस टू अर्निंग है वो करीबन 23 के आसपास का कंपनी मांग रही है, 23.5 समथिंग के आसपास का। तो वैल्यूएशन कंपनी की देखा जाए तो थोड़ी सी एग्रेसिव है, हो सकता था कि यहाँ से और सस्ता कंपनी अपना शेयर्स को लेके आ जाती। अगर करंट ग्रे मार्केट के ऊपर चर्चा करें तो PKH ventures की करंटली कोई भी ऐसा जो ग्रे मार्केट है वो खास नहीं है। आठ रुपये के आसपास का ग्रे मार्केट यानी five point four one percent के आसपास का। रीज़न सिंपल है कि कंपनी ने थोड़ा सा एग्रेसिवली प्राइस रखा है। अगर थोड़ा सा भी लीनियंट होकर थोड़ा सा नीचे प्राइस लेकर आ जाती, सौ रुपये के आसपास लेके आ जाती तो बहुत बेहतर होता, बट ठीक है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। देखो इंपॉर्टेंट क्या है कि कंपनी के अंदर कोई भी खराबी नहीं है, कंपनी बहुत अच्छी है, कंपनी के प्रमोटर्स एक्सपीरियंसेबल दिखते हैं, अच्छा खासा उनके पास अनुभव है इस पूरी इंडस्ट्री का। बट क्योंकि देखिए वो डाइवर्सिफिकेशन कंपनी का बहुत ज़्यादा है, तो एक पर्टिकुलर बिजनेस को पिक करना गलत होगा कि हम ये कहते हैं कि हाँ कंपनी का होटल बिजनेस बहुत बढ़िया चल रहा है। हो सकता है कि कंपनी का अगर होटल बिजनेस बढ़िया चल रहा है तो कंपनी का जो बाकी कंस्ट्रक्शन वाला बिजनेस है वो इतना खास ना कर रहा हो। तो I think ये एक बड़ा फैक्टर हो सकता है। हो सकता है कि सभी बहुत बढ़िया करे तो स्टॉक की भी ग्रोथ अच्छी होगी, लेकिन ऐसा नहीं कि हर टाइम पे हर चीज़ बढ़िया करेगी, कभी ना कभी तो कहीं ना कहीं आपको थोड़ा बहुत स्लो डाउन देखने को मिलेगा, जो एक पॉइंट हो सकता है। क्योंकि अगर मार्केट ने सिर्फ उसी को लिया और मार्केट्स ने स्टॉक को गिराया तो फिर वो बात अलग है। But overall for listing gain company देखिए, मैं ये नहीं कह सकता कि लिस्टिंग गेन प्रॉपरली हो जाए कि नहीं हो, बट ये है कि अगर आपका लॉन्ग टर्म व्यू है तो कंपनी बुरी नहीं है। बाकी लिस्टिंग गेन हो ना हो इसकी कोई गारंटी नहीं दिखती है अभी यहाँ पर। इस वीडियो में इतना ही था। आपका क्या ओपिनियन है ये बताइए मुझे, आप अप्लाई करने वाले PKH ventures के अंदर या फिर नहीं, कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। Thank you friends watching this video.